मैं हूँ बापी और यह है चैनल नेटलाइन आज के इस वीडियो ट्यूटरियल में मैं आपको बाताऊंगा आप किस तरह से Android एप्लिकेशन को थूरू PC के मैदम से डाउनोड कर सकते हैं दोस्तों किया होता है कि हम Android एप्लिकेशन को अपने फोन से ही सिर्फ डाउनोड कर सकते हैं प्लियर स्टोर में जाके परंदू इसको अगर हम PC से डाउनोड करना चाते हैं तो यह पॉसेबल नहीं होता है तो यह बहुत ही आच्छा होता करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे यहाँ पर टाइप कीजिए apkpure.com उसके बाद इंटर पर क्लिक कीजिए देखिए यह अपर साइट जो है ओ आ गया तो पहला बर लिंक पर क्लिक कीजिए डाउनलोड अपर के गूगल प्लेस्टोर देखिए यह जो वेब साइट है यहाँ पर आ गया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा आंडर्ण है यहाँ पर अबेलवल है तो इस साइट में आपको और शिर्फ आंडर्ण ही मिलेगा आप यहाँ से डाउनलोड करके आपना phone कर सकते हैं कोई भी अप्लिकेशन साइट को आपको याद रखना पड़ाएगा इस साइट का नाम है apkpure.com तो चलिए किसी भी एक एप्लिकेशन को डाउट करते हैं चलिए इस गेम को ही डाउट करते हैं डाउट सोरी इस गेम को नहीं चलिए यहाँ पर फेस्बुक लाइट को डाउट करते हैं यह बहुत ही क यहाँ पर देख सकते हैं आप एप्लिकेशन के उपर इस माउस की की को लाते ही यहाँ पर डाउट अप्शन आजाता है आप सिंपली यहाँ पर किलिके देख सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फेस्बुक लाइट जो आभी भी हम मेंने डाउट करने को दिया है औ वा है इस एपलिकीशन को देखिये यह डाउनलोड अभी पूरा हो गया है कि अभी अभी आपिसको एपलिकीशन को ओपन करके आपना android phone पर डaticsकते हैं और आप इंस्तुल कर सकते हैं इसी तरह से आप PC से Android application को डाउड करके आपना mobile phone पर इंस्टोर कर सकते हैं तो आज का वीडियो टुटिरियल बस इसी के लिए था कि किस तरह से आप PC से Android application को डाउड करके आपना mobile पर इंस्टोर कर सकते हैं तो हमारे वीडियो टुटुरियल बस इसी तरह से देखते रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फर वासिंग